नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानने वाले हैं KAVERI TRAVELS के बारे में। इस कंपनी की शुरुआत 1985 में हुई थी। इस कंपनी के डायरेक्टर्स है मिस्टर विजय मलिक सर और मिसेस प्रोमिला मलिक जी। इस कंपनी की हेडक्वार्टर्स दिल्ली में स्थित है। इस कंपनी के पास करंटली फ्लीट साइज जो है वो 80 बसेस की है। इस कंपनी के पास Volvo, Ashok Leyland, Scania, Mercedes Benz जैसे प्रीमियम ब्रांड्स की बसेस हैं। इस कंपनी के बस बॉडी बिल्डिंग की बात कर ले तो इस कंपनी के पास Veera V seven, Prakash Vega, Prakash type one, Prakash Celeste और एम जी स्टार जैसे premium bus body options available है आपके जर्नी के लिए। इस कंपनी के रूट्स शुरू होते हैं हैदराबाद, बेंगलोर, तिरुपति और वाइजैग से। हैदराबाद से जो रूट शुरू होते हैं उनमें नेल्लोर, कंदुकूर, काकीनाडा, राजोले, बुचिरेड्डीपालेम, विशाखापट्टनम, पामुरु, तेनाली, गुदलूर, ओंगोल, रेपाले, नरसापुरम, वल्लूरू, चिराला, पेटलूरू, भुवनेश्वर, चेन्नई, शिरडी, गोवा, बेंगलोर और मैंगलोर शामिल है। बेंगलोर से जो रूट शुरू होते हैं उनमें अद्दांकी, विजयवाड़ा और विनुकोंडा शामिल हैं। तिरुपति से गुंटूर और विशाखापट्टनम से तिरुपति भी इनकी सेवाएं जाती हैं। इस कंपनी के बसेस का colour combination yellow and red colour में है। पिछले 32 सालों से ये कंपनी बस बिजनेस इंडस्ट्री में है और इस कंपनी के साथ एक बहुत बुरी घटना हुई थी। इस कंपनी की बसेस ओंगोल सिटी के बस पार्किंग यार्ड में खड़ी थी और तभी वहां पर अचानक से फायर एक्सीडेंट हो गया था, जिसमें इनकी 9 वोल्वो बसेस जलकर राख हो गई थी। इस कंपनी को इस घटना के बाद 6 करोड़ रुपए का लॉस हुआ था, एस्टिमेट ये प्राइस था। बट ऐसी जो घटनाएं होती है वो ऑपरेटर को हिला कर रख देती है, पर फिर भी इस कंपनी ने अपना हौसला नहीं हारा और ये कंपनी आज मजबूती से खड़ी है। और दोस्तों, ये थी KAVERI TRAVELS के बारे में छोटी सी इन्फॉर्मेशन। इस वीडियो को हम यहीं तक ही सीमित रखते हैं क्योंकि इस कंपनी के बारे में ज़्यादा जानकारी हमें नहीं मिली। हमने बहुत ट्राई किया, बट जितनी इन्फॉर्मेशन आपके लिए ज़रूरी थी उतनी हमने इस वीडियो के माध्यम से देने की कोशिश की है। इनकी जो स्टोरी टाइप वीडियो है वो हम नहीं दे सके, इसलिए हम आपसे माफ़ी चाहते हैं। अगर आपको ये छोटा सा वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए होगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अगर आप किसी और ऑपरेटर के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में जरूर लिख सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत।